Hello, good morning students. Welcome to e-learning class. Student, yesterday we had completed third chapter of Prithvi Hamara Awas. Today will we do revision of fourth chapter of this book. Today date is 29 August 2020, day Saturday. Chapter number 4 मानचित्र। आज हम इसके Textual क्वेश्चन करेंगे, अभ्यास के क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन इज, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन के कुछ पार्ट दिए गए हैं, हमें उनके एक एक के आंसर देखेंगे। फर्स्ट इज, मानचित्र के तीन घटक कौन कौन से हैं, यानी कि कौन कौन से होते हैं। आंसर इज, मानचित्र के घटक तीन हैं, दूरी, दिशा और प्रतीक। ये मानचित्र के घटक कहलाते हैं। नेक्स्ट इज, प्रधान दिग्बिंदु कौन कौन से होते हैं। दिग्बिंदु बतानी, यानी कि जो हमारी डायरेक्शन है, फोर डायरेक्शन, वो बतानी है। आंसर इज, प्रधान दिग्बिंदु चार हैं, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानचित्र के पैमाने से आप क्या समझते हैं। पैमाना वो होता है जो किसी दूरी को बताता है और जिसे हम मानचित्र पर दिखाते हैं। तो आंसर देखते हैं स्टूडेंट्स। पैमाना स्थल पर वास्तविक दूरी तथा मानचित्र पर दिखाई गई दूरी के बीच का अनुपात होता है। उदाहरण के लिए हम मान लेते हैं, यदि हम धरातल के 100 किलोमीटर की दूरी अगर हम उसे मानचित्र पर शो करेंगे तो हमें 1 सेंटीमीटर में उसे दर्शाते हैं। तो ये 1 सेंटीमीटर किसके बराबर हुआ स्टूडेंट? धरातल के 100 किलोमीटर के बराबर हुआ और यही मानचित्र का पैमाना कहलाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोब की अपेक्षा मानचित्र अधिक सहायक क्यों होते हैं? तो आंसर देखते हैं। निम्नलिखित कारणों से ग्लोब की अपेक्षा मानचित्र अधिक सहायक होते हैं। नंबर एक, मानचित्र को आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से ले जा सकते हैं, परंतु ग्लोब को दूसरे स्थान पर ले जाना कठिन है, असुविधाजनक है। नेक्स्ट पॉइंट इज, मानचित्र को लकड़ी के डंडे पर लपेटकर दीवार पर लटकाया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, मानचित्र को बंद करके आप जेब में भी डाल सकते हैं।
ऐसा आप ग्लोब के साथ नहीं कर सकते, ग्लोब को आप जेब में नहीं डाल सकते, ना उसे डंडे पर लटका कर दीवार पर रख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, मानचित्र पर पृथ्वी के छोटे भागों को बड़ा करके दिखाया जा सकता है, अतः हम पृथ्वी के छोटे भागों को आसानी से देख सकते हैं, लेकिन ये ग्लोब पर संभव नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट, ग्लोब पर दो स्थानों के बीच की दूरी पैमाने से नहीं मापी जा सकती, जैसे कि हमने अभी लास्ट क्वेश्चन में समझा था कि हमें धरातल के किसी 100 किलोमीटर को मानचित्र पर दर्शाएँगे तो हम उसे एक सेंटीमीटर यानी कि छोटे रूप में दिखा सकते हैं, परंतु मानचित्र पर हम ऐसा नहीं कर सकते। यानी कि जो चित्र हम मानचित्र पर कर सकते हैं वो ग्लोब पर नहीं दिखा सकते। जो चीज़ें हम ग्लोब पर दिखा सकते हैं दो स्थानों के बीच की दूरी, जैसे देश विदेश का हमें अपना देश के राज्यों का मैप देखना हो, परंतु मानचित्र पर हम ऐसा कर सकते हैं, ग्लोब पर हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। ग्लोब वैसे तो हमारे पृथ्वी का एक सर्वोत्तम रूप है, लेकिन हम उसमें अपने छोटे क्षेत्रों को उस पर नहीं दिखा सकते, वो मानचित्र पर ही हम दिखा सकते हैं और पैमाना भी दिखा सकते हैं। मानचित्र पर दो विभिन्न प्रदेशों का तुलनात्मक अध्ययन करना आसान होता है। जैसे कि हम क्लासरूम में भी आप मैप वगैरह करते हो, उसमें स्टेट वगैरह जानते हो, तो इस तरह की आप उसमें कर सकते हो। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानचित्र एवं खाका के बीच में क्या अंतर है? यानी कि हमें मानचित्र और खाका के बीच में अंतर बताना है। आंसर is, मानचित्र पृथ्वी की सतह या उसके एक भाग का जो पैमाना होता है उसकी सहायता से चपटी सतह पर बनाया गया एक चित्र होता है मानचित्र, एक फ्लैट पेपर पर, सरफेस पर। जबकि खाका बिना पैमाने की सहायता से एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया एक रेखा चित्र होता है। तो इन दोनों में अंतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा मानचित्र विस्तृत जानकारी प्रदान करता है, हमें विस्तृत जानकारी देता है? आंसर is, जो बड़े पैमाने वाले मानचित्र होते हैं स्टूडेंट, वही हमें विस्तृत जानकारी दे सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतीक किस प्रकार मानचित्रों के अध्ययन में सहायक होते हैं? प्रतीक क्या होते हैं स्टूडेंट? प्रतीक वो चिन्ह होते हैं, वो अक्षर होते हैं जिनसे हम इंडिकेट करते हैं, संकेत करते हैं, किसी चीज़ को दर्शाते हैं मानचित्र पर। तो आंसर is, प्रतीक मानचित्र का एक प्रमुख घटक होते हैं। किसी भी मानचित्र पर वास्तविक आकार और प्रकार में विभिन्न आकृतियों जैसे भवनों, सड़कों, पुलों वृक्षों, निश्चित अक्षरों या किसी छाया वाले भाग को दर्शा के या उनमें रंग भर के या छोटे छोटे मंदिर के, मस्जिद के से चित्र बनाकर या रेखाएँ, जैसे लाइन खींच कर जैसे आपको रेल की पटरी दिखानी है तो आप दो सीधी रेखाएँ खींच सकते हैं। तो इन सभी का उपयोग करके दर्शाए जाते हैं स्टूडेंट। और जो ये प्रतीक होते हैं, ये चिन्ह होते हैं, कम स्थान में हमें अधिक जानकारी प्रदान करते हैं और इन प्रतीकों के प्रयोग द्वारा मानचित्र को आसानी से खींचा भी जा सकता है और इनका अध्ययन करना बड़ा ही आसान होता है। यदि हम एक ही क्षेत्र की भाषा को नहीं जानते हैं, तब हम इन चिन्हों की सहायता के द्वारा भी मानचित्र से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। स्टूडेंट, आप कहीं जाते हैं दूसरी जगह, एक शहर से दूसरे शहर, एक कस्बे से दूसरे कस्बे में, तो वहाँ पर रास्तों के बोर्ड लगे होते हैं और इसमें एरो का निशान भी होता है और स्कूल हो, आगे अगर स्कूल है तो स्कूल के बारे में कि एरो होता है, आगे स्कूल है, बस स्टैंड है, जो भी है, तो चिन्हों के माध्यम से ऐसे दिखाए जाते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही उत्तर चिन्हित कीजिए, यानी कि जो आपके छोटे छोटे मल्टी चॉइस क्वेश्चन होते हैं, एक क्वेश्चन होते हैं उसके थ्री या फोर ऑप्शन होते हैं, तो उसमें से हमें करेक्ट ऑप्शन बताना होता है। आंसर is, sorry, पहले फर्स्ट हमारा क्वेश्चन देखते हैं। वृक्षों के वितरण को दिखाने वाले मानचित्र कौन से मानचित्र होते हैं स्टूडेंट? तो वृक्षों को कौन से मानचित्र दिखाते हैं? इन्हें भौतिक मानचित्र दिखाते हैं। कौन दिखाते हैं? भौतिक मानचित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नीले रंग का इस्तेमाल किसके लिए दिखाने में किया जाता है? तो जल यानी कि पानी को दिखाने के लिए किया जाता है नीले रंग का। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं जलाशय, पर्वत और मैदानों। तो इसका आंसर ठीक क्या होगा? जलाशयों। दिक्सूचक यंत्र का प्रयोग किसके लिए किया जाता है स्टूडेंट? तो इसमें भी तीन ऑप्शन दे रखे हैं आपके, प्रतीकों को दिखाने के लिए, मुख्य दिशा का पता लगाने के लिए, दूरी मापने के लिए। तो आपको पता ही है दिक सूचक यंत्र का प्रयोग दिशा का ज्ञान के लिए होता है। तो इसका आंसर ये होगा, मुख्य दिशा का पता लगाने के लिए दिक सूचक यंत्र का प्रयोग किया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैमाना आवश्यक है। पैमाना किसके लिए आवश्यक होता है स्टूडेंट? तो पैमाना मानचित्र के लिए, रेखा चित्र के लिए, प्रतीकों के लिए। तो पैमाना हमारा किसके लिए होता है? मानचित्र के लिए। तो इसका हमारा मानचित्र वाला आंसर सही है। नीचे आपको अलग से ऑप्शन भी दे रखे हैं, फर्स्ट का क्या, सेकंड का भी क्या, थर्ड का ख और लास्ट वाले इसका पैमाना आवश्यक इसका क्या। तो student this is complete. I hope you understand better. Student, you learn and write these textual questions. Stay home, stay safe. Thank you students.